तो फाइनली वो दिन आ गया है जब Deadpool और Wolverine प्रीमियर्ड हो गई है और यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये पहली इतनी ज़्यादा कमाई करने वाली ओपनिंग में आर रेटेड मूवी होगी। और यहाँ पे स्पॉयलर्स आना भी इंटरनेट पे शुरू हो गया है, लेकिन आज हम लोग बात करने वाले हैं स्पॉइलर फ्री रिव्यू के बारे में उन लोग के मुंह से जो लोग ये मूवी देख के आए हैं। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये एक टाइप की बड़ी मूवी है, यानी कि यार जैसे ब्रदरहुड होता है उस टाइप की मूवी है जिसका टाइटल पहले से क्लियरिफाई करता है। अब जैसे Deadpool 1 और 2 में इसका टाइटल था, अब यहाँ पे हम लोग Deadpool 3 से नहीं बोल सकते क्योंकि जितना इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे Deadpool का है उतना ही इन्वॉल्वमेंट इसमें Wolverine का भी है। और यहाँ पे एक से बढ़कर एक सरप्राइज़ देखने को मिलेंगे। जो आप लोग ने एक्स ट्वेंटी थ्री का रिवील देखा था, ऑडियंस कह रही है, वो रिवील तो बस एक थिन लेयर ऑफ क्रस्ट है, उसके अलावा बहुत कुछ रिवील होना बाकी है। अब यहाँ पे आप लोग को पता होगा कि Deadpool 1 के सीधे दो साल बाद ही Deadpool 2 आ गई थी और Deadpool 1 हद से ज़्यादा कमाई की थी, यानी कि जिसका जितना बजट था उससे ज़्यादा। और यहाँ पे अब सीधे छः साल के गैप के बाद ये Deadpool 3 या फिर क्या Wolverine मूवी आ रही है। और ये ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इसमें डिज्नी वाला जो इशू हो गया था, डिज्नी फॉक्स ये सब अक्वायर कर रहे थे, इसकी वजह से इशू हो गया था। लेकिन इसी कॉम्प्लिकेशंस ने इस मूवी को और खूबसूरत बनाया है। और यहाँ पे आप लोग को पता हो कि अब म्यूटेंट्स और बाकी एवेंजर्स कैसे एक साथ अलाइन हो गए हैं, जिसकी वजह से ये मूवी इतनी बड़ी लेवल की बन पाई है। अब यहाँ पे एक यूज़र ने ये मेंशन किया है कि ये मूवी आर रेटेड है और इसका अच्छे तरीके से फ़ायदा उठाइए अपने आर रेटेड सीन्स का। ऊपर से जाते हुए ये मूवी फॉक्स की यूनिवर्स को एक अच्छा खासा ट्रिब्यूट भी दी है, क्योंकि दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जब से मार्वल के पास या फिर डिज्नी के पास फॉक्स के राइट्स आए हैं, तब से ये यूनिवर्स पहले जैसा नहीं रहेगा। यहाँ पे जो भी पुराने हीरोज़ थे उनको एक वन लास्ट टाइम ट्रिब्यूट देना तो बनता था, क्योंकि इसके बाद हो सकता है मार्वल नए चेहरों की कास्टिंग करना शुरू कर जाए और जितने भी म्यूटेंट्स हम लोग को देखने को मिलेंगे कुछ तो पुराने होंगे, लेकिन कुछ की ऑल टुगेदर एक नई कास्टिंग होगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो पुराने कैरेक्टर्स हम लोग देख चुके हैं उनको एक आखिरी ट्रिब्यूट नहीं मिलेगा, और वही Deadpool 3 में हुआ है। अब यहाँ पे ये वाली लाइन आप लोग ने काफ़ी कॉमन सुनी होगी, जब भी कोई मार्वल रिलीज़ होती है सब लोग बोलते हैं कि hash one movie after Avengers Endgame, यानी कि एवेंजर्स एंड गेम के बाद कोई मूवी जो मार्वल फैंस को एकदम एक हायर लेवल का सेटिस्फैक्शन दी है वो ये मूवी है। अब इसमें दोस्तों दो तीन चीज़ें आती हैं, जैसे कि एवेंजर्स एंड गेम के बाद नो वे होम भी तो थी, तो क्या वो मार्वल को उतने हायर लेवल का सेटिस्फैक्शन नहीं दी थी? क्या उससे मार्वल फैंस इंप्रेस नहीं हुए थे? ये सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन हाँ, Deadpool और Wolverine की बात करें तो वो ऐसा कर सकती है, उसमें ऐसी काबिलियत है। लेकिन हाँ, ये स्लोगन मार्वल अपने ऑलमोस्ट हर मूवी में लगाता है कि hash one movie after Avengers Endgame, और ऐसा कुछ Deadpool में भी देखने को मिल रहा है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि इस लाइन पे वो खरी उतरेगी। और एक ही व्यूअर्स ने यहाँ पे ये कमेंट किया कि मूवी का जो टोन है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है, यानी कि सिर्फ आपको कॉमेडी देखने को नहीं मिलेगी बल्कि नंबर ऑफ इमोशंस देखने को मिलेंगे, आपको हंसना भी आएगा और एक समय पर रोना भी आएगा। और ऐसे कई रिव्यूज़ की लंबी लाइन लगी हुई है, लेकिन असली मज़ा तो तब आएगा जब आप खुद थिएटर्स में जाके ये मूवी देखेंगे।